The secret of your life.
नमस्कार जी, मैं Shefali secret of your life programme में आपका तहे दिल से स्वागत करती हूँ। एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हैं बड़ा ही इंटरेस्टिंग एपिसोड लेकर, तो वीडियो में अंत तक बने रहे। तो पहले स्वागत कर लेते हैं world famous astrologer professor Gurdeep Arora साहब का। प्रोफेसर साहब, ओम नमः शिवाय।
नमस्कार।
प्रोफेसर साहब, वैसे तो चार दिशाएं हैं, तो पिछला एपिसोड आपने किया था नॉर्थ दिशा के ऊपर, बहुत अच्छे ढंग से समझाया आपने, डिटेल में समझाया, लेकिन आज बारी है साउथ दिशा की। तो साउथ दिशा को इतना अशुभ क्यों माना जाता है, इसको शुभ क्यों नहीं माना जाता?
शेफाली जी, जो साउथ दिशा होती है ना, वो हमारे पितरों की होती है। और जब भी सूरज कहते हैं दक्षायन हो जाता है तो भगवान सो जाते हैं, तो इसलिए साउथ दिशा को अशुभ माना जाता है। और जो नॉर्थ दिशा होती है वो कुबेर की होती है, वो मैंने पिछली एपिसोड में बताया था। तो साउथ दिशा में हमेशा जब भी अब कभी खुला छोड़ते हो तो बीमारी आती है, परेशानियां होती हैं, दुर्घटनाएं घटती हैं। तो साउथ दिशा को इसलिए अच्छा नहीं मानते। लेकिन अगर साउथ दिशा में आपका प्लॉट है तो उसको बनाना है या बनाना चाहते हैं तो किसी अच्छे Astrologer से पूछिए, ये देखिए कहीं आपका मंगल पहले से ख़राब तो नहीं है। अगर मंगल बहुत अच्छा है, क्योंकि साउथ दिशा मंगल की होती है, फिर आप साउथ दिशा के डायरेक्शन का मकान बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बनाने का ढंग मैं आपको बता दूंगा मोटा-मोटा। लेकिन साउथ दिशा सबके लिए अच्छी नहीं होती, तभी लोग वहम करते हैं।
तो प्रोफेसर साहब, जितने बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, आपने देखा ही है कि उनको तो साउथ दिशा फलती है। क्या कुंडली के हिसाब से हमें दिशा का चुनाव करना चाहिए?
जब शेफाली जी कहते हैं किस्मत अच्छी, भाग्य साथ दे रहा हो, किस्मत आपकी साथ दे रही हो, तो आप किसी भी डायरेक्शन में बैठ जाते हो तो वो साथ देगी ही देगी। लेकिन उसी हिसाब से भगवान घर भी उसी हिसाब से बना देता है। South Facing अगर आपने कहीं साउथ ईस्ट कोण में गेट बना रखा है, अगर आपने साउथ वेस्ट में गेट बना रखा है तो नुकसान होगा। साउथ ईस्ट कोण में भी गेट अच्छा होता है और एस थ्री में गेट आ जाए तो अच्छा होता है शेफाली जी। लेकिन देखना पड़ेगा कि आपने ईस्ट का कोण सारा खाली छोड़ रखा है पूरा का पूरा। अगर साउथ दिशा में आपका प्लाट है तो ईस्ट पूरा का पूरा खाली छोड़ दीजिए गाड़ियों के लिए, गाड़ियां आपकी सीधी जाए, सीधी नॉर्थ ईस्ट तक खुला छोड़ देना चाहिए। पीछे थोड़ा सा जो नॉर्थ बचता है वहाँ पे आप छोटा सा बगीचा बना लिया जाए तो साउथ दिशा बहुत अच्छी बन जाती है। लेकिन ज़्यादातर वास्तु वाले पता क्या बोलते हैं शेफाली जी, साउथ ईस्ट में किचन बना लीजिए और साउथ साउथ वेस्ट में आप अपनी टॉयलेट बना लीजिए, और साउथ ईस्ट और साउथ साउथ वेस्ट में जो अंतर रह जाता है बहुत थोड़ा रह जाता है।
और उसमें बीच में दीवार ही अकेली ही रह जाती है। तो ज़्यादातर जितने भी वास्तुकार होते हैं ऐसे ही करते हैं 99%। तो फिर क्या हो जाता है, किचन के साथ ही क्या हो जाता है, बाथरूम वॉशरूम खराब है तो बनता ही नहीं है।
वॉशरूम ये खराब है।
वो बोलेंगे साउथ साउथ वेस्ट में तो आपका टॉयलेट आ गई, तो साउथ ईस्ट में किचन होनी चाहिए, तो ये तो फिर साथ साथ ही बनेंगे। तो ज़्यादातर नाइन्टी नाइन्टी नाइन परसेंट लोगों ऐसे ही बनाते हैं, किसी को नहीं पता कि बीच में क्या करना चाहिए।
जी।
या तो बीच में लकड़ी की दीवार, या बीच में आप अगर वुड का काम करवाते हो तो फिर ठीक है।
जी।
और कई दफ़ा ऐसा होता है हम टाइल लगवा लेते हैं पीछे पीवीसी सीट लगवा कर, वो भी कुछ दोष को कम करती है।
जी। जी।
तो शेफाली जी बहुत सारी बातें हैं। जैसे ही आप साउथ डायरेक्शन में घर बनाते हो, या साउथ डायरेक्शन में आपने कभी प्लॉट है, या साउथ डायरेक्शन में फ्लैट ले लिया कि आपका साउथ की एंट्री ही है, देखिए वो भी आपका कुंडली के मुताबिक देखना पड़ेगा कि आपने की कुंडली में मंगल ठीक है या नहीं।
जी।
अगर कहीं मंगल खराब हुआ, ऊपर से साउथ में बना लिया आपने, तो क्या होगा, मंगल कार्य उस घर में नहीं हो पाएंगे, बीमारी उस घर से कभी जाएगी नहीं, कभी भी उस घर में कभी भी आपको आलस छोड़ेगा नहीं, घर से बाहर निकलने को दिल नहीं करेगा, वो घर आपको बाहर निकलने भी नहीं देगा।
जी। जी।
चाहे आप बेचने की लाखों कोशिश करो तो वो घर की एनर्जी ऐसी हो जाती है आपका घर भी नहीं बिकेगा। जो बुजुर्ग हो जाएंगे वो हटी बन जाएंगे, कहते हैं हम इस घर को बेचना ही नहीं है, हमारी जितना ज़िंदगी है हम तो इसी घर में रहेंगे। उनको बीमारी लगती जाएगी, बीमारी के साथ ही जूझते रहेंगे, जाएंगे भी नहीं और आपको उसी घर में रखेंगे। तो South Facing घर शेफाली जी तीन परसेंट लोगों के लिए, पाँच परसेंट लोगों के लिए अच्छा होता है, बाकी के लिए नहीं होता।
जी।
हाँ, अगर आपने उसे वास्तु के मुताबिक बनाया है, देखिए साउथ वेस्ट को भर दिया आपने, साउथ वेस्ट को भर दिया, साउथ साउथ वेस्ट में टॉयलेट बना दी, तो बीच में आ गया साउथ वेस्ट में दीवार आती है तो वहाँ आपने स्टोर बना दिया, अच्छा सा स्टोर बना दिया, फिर उसके साथ किचन बन जाती है।
जी। जी। जी।
बीच में अगर स्टोर बनाते हो किचन और टॉयलेट के बीच में, फिर समझ लीजिए 80% दोष ने आपने खत्म कर दिए।
जी।
80% ये आपको पूरी दुनिया में कोई नहीं बताएगा,
जी, बिल्कुल।
क्योंकि कभी भी हर इंसान पता क्या करता है, अच्छा साउथ ईस्ट यहाँ पे आता है, साउथ साउथ वेस्ट में आपकी बनती है टॉयलेट बनती है, वॉशरूम बन गया, तो क्या रह गया फिर बीच में तो दीवार आ गई।
वो जी, वॉशरूम बन गया। जी।
अगर बीच में आप क्या करते हो, बीच में आप अपना स्टोर बनाते हो, साउथ ईस्ट का कोना बचता है, वहाँ पे आप अपना चूल्हा रखते हो, स्टोर आ जाता है और पीछे आपके टॉयलेट आ जाएगी, तो उसमें आपके 80% दोष खत्म हो जाते हैं शेफाली जी।
जी, तो प्रोफ़ेसर साहब जिनका घर अब वास्तु के हिसाब से नहीं बना, South Facing घर में रहते हैं, परेशानियां बहुत हैं, मंगल कार्य नहीं होते, घर में शादी नहीं हो रही, बच्चे पैदा नहीं हो रहे, तो वो क्या करें, कैसी रेमडीज करें? छोटी छोटी रेमडीज आप बता दीजिए कि South Facing घर है तो वो ये चीज़ें कर सकते हैं।
शेफाली जी, कभी भी ज़्यादातर Astrologer पता क्या करते हैं, ज़्यादातर जो वास्तुकार होते हैं, South Facing घर है रेड कलर करवा दो, करवा देते हैं, क्योंकि South Facing घर है तो मंगल को स्थापित कर, और ये पहले से ही मंगल खराब है, उन्होंने तो पहले से और रेड करवा के और भी उसका खराब कर देते हैं।
जी। जी, मेन गेट को रेड करवा दो। जी। जी। जी।
South Facing घर में तो कोई भी कलर नहीं करवाना चाहिए सवाए वाइट के, लक्ष्मी, क्योंकि मंगल और वाइट लक्ष्मी योग बना दीजिए, चंद्र मंगल, तो क्या हो जाएगा, जब भी आप घर में आओगे शांति से आओगे, नहीं तो साउथ ईस्ट घर में कभी भी इंसान शांत नहीं होता।
जी। जी, चंद्र मंगल। तो कहते तो हैं प्रोफेसर दहलीज में चांदी की वायर डाल देनी चाहिए।
चांदी की वायर दहलीज में, शेफाली जी आजकल चांदी की वायर ओरिजिनल देता कौन है?
नहीं देते, नहीं देते।
नहीं देते। तो चांदी की वायर के ऊपर गोल्ड कलर चढ़वा लेना चाहिए, गोल्ड प्लेटेड हो, चांदी की वायर प्योर 99 की,
गोल्ड प्लेटेड होनी चाहिए। तो प्रोफेसर ये साउथ वेस्ट का कोन हो चाहे साउथ ईस्ट का कोन है या प्रॉपर साउथ है, तो हम चांदी की वायर जी, ये तेजाबी चांदी होनी चाहिए प्रोफेसर।
तो चांदी की डलवा सकते हैं, डलवा सकते हैं। तेजाबी चांदी, शेफाली जी चांदी की वायर पता कैसे लोग डलवाते हैं? मैंने कई कई घर गया था, जब भी पहले जाता था, अब तो मेरी टीम जाती है, तो चांदी की वायर ना ऐसे पूरी ऐसी डाल देते हैं, हमने पूरी डाल दी, जहां से दहलीज स्टार्ट होती है पिल्लर से लेकर और दूसरे पिल्लर तक ऐसे डलवानी चाहिए शेफाली जी, ऐसे कोई डलवाता है नहीं, बीच में डलवाते हैं, ऐसे डलवाते हैं, तो फ़ायदा कोई होता नहीं है।
जी। हम्म। जी। जी बिल्कुल ऐसे ही होती है। जी।
हमने जी वास्तु करवा रखा है। ज़्यादातर तो लोग क्या करते हैं, हमारा आर्किटेक्ट है ना जो, वो बहुत अच्छा वास्तु जान, अरे भाई आर्किटेक्ट वास्तु कैसे जानता होगा?
नहीं, वो तो आपकी कुंडली भी नहीं देखी अभी।
वास्तु वाला वास्तु नहीं जानता जब तक ग्रहों को नहीं जानेगा।
जी बिल्कुल। जी।
जब तक आप ग्रहों के बारे में नहीं जानोगे कि उस ग्रह की कौन सी दिशा है, वो ग्रह किस चीज़ को रूल करता है। मंगल किस चीज़ को रूल करता है? अग्नि को।
जी बिल्कुल।
अग्नि का कारक है ना मंगल।
जी।
आग कौन सी आग? जलाने वाली आग।
जलाने वाली।
तीन आग है, पहली सूर्य की आग है, वो क्या देती है?
जी। जी।
तपस देती है, रोशनी देती है, जीवन दान देती है।
तपस देती है। जी। जी, मेष राशि।
मेष, मेष राशि जैसे कहते हैं, मेष राशि तो मंगल की हो गई, लेकिन ये जलाने वाली होगी ना, तो ये कौन सी?
जी। जी। जी, जी।
सूर्य की सिंह राशि, सूर्य की सिंह राशि आ गई।
खराब राशि, सिंह राशि। सिंह राशि।
तो सूर्य की जब सिंह राशि आती है तो वो कौन सी है? तप देती जरूर है, लेकिन जीवन दान, हमारे भीतर जो आग आती है, ये तपस दे रही है, जीवन दान दे रही है, ये सूर्य की है।
तपस देती है। दान भी देती है। जी। जी।
तो ज्ञान की अग्नि मस्तक में, जिसके पास ज्ञान है वो थोड़े से गर्म होते हैं इंसान। कहते हैं ना पहले जो फकीर होते थे, पहले जो ऋषि महर्षि होते थे, कहते श्राप दे दूंगा तेरे को मैं, तो वो कौन, वो ज्ञान की अग्नि थी।
<laughs> जी बिल्कुल।
तो ये भी बर्दाश्त करनी बहुत कठिन है शेफाली जी।
जी। जी।
तो इसलिए जब कभी आपको पहले पहचान होनी चाहिए कि कौन सी आग है इस वक्त, साउथ ईस्ट की आग किसकी होती है?
जी। जी।
सूर्य और मंगल की, दोनों की आग।
जी, मंगल की।
तभी साउथ ईस्ट में चूल्हा लगवाते हैं हम कि अग्नि में खाना पके और सूर्य में नाभि में हमारे पचे, तभी हम साउथ ईस्ट में चूल्हा लगवाते हैं।
जी, बिल्कुल।
तो ये मेरी एक लाख परसेंट गारंटी है, किसी को नहीं पता होगा कि यहाँ पे चूल्हे का मतलब क्या होता है।
जी।
यहाँ पे दोनों ग्रहों का मिलन होता है, सूर्य और मंगल का, तभी हम वहाँ पे चूल्हा लगवाते हैं।
सूर्य और मंगल का। जी।
तो ये वास्तुकार को नहीं पता होता ऐसी चीज़ों का, तो उसकी रेमेडीज़ क्या होनी चाहिए।
जी।
अरे भाई सिंपल साधारण सी रेमेडीज़ होती है। जैसे कि मान लीजिए अग्नि के साथ पानी नहीं होना चाहिए, बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, तो बीच में एक छोटा सा पौधा लगवा दो।
जी, बिल्कुल। अच्छा, जिनका साथ-साथ है वो ऐसा बीच में पौधा लगा के उसकी कट हो जाता है।
फिर मैं क्या बोलता हूँ, और पौधा कोई चलने अंदर अंदर वाले, वैसे तो आजकल तो इंडोर प्लांट बहुत ज़्यादा आ गए हैं, तो पहले मैं क्या करता था, एक मनी प्लांट तोड़ दो, साग तोड़ो और कांच के गिलास में कांच के कहीं लगा दो, तो दोष खत्म हो जाता है।
जी, बिल्कुल। तो प्रोफेसर ये कांच में जो मनी प्लांट लगाना है, कुछ ऐसे भी आर्किटेक्ट हैं या कुछ वास्तुकार हैं जो कहते हैं कि ब्लू कलर की बॉटल में लगाना चाहिए या कुछ ऐसा भी होता है?
शेफाली जी ये पता क्या बात है, ये उन मन को भटकाने वाली बातें हैं।
जी।
ब्लू कलर किसका है?
जी।
शनि का।
जी।
तो शनि के दिशा कौन सी है?
जी, वेस्ट।
वेस्ट। फिर कहाँ पे लगाना चाहिए, आप, आप जवाब दोगे?
जी, बिल्कुल वेस्ट में।
अगर आपको नॉलेज है ग्रहों की तभी ये बात कर रहे हो, जिसको नॉलेज नहीं है वो तो यही भी कहेगा ग्रीन कलर का कर दो, नहीं।
जी। नहीं।
तो इसलिए कभी भी बिना नॉलेज के हम अगर बात करते हैं तो वो कौन करेगा, जिसको नॉलेज नहीं है।
नहीं होगी।
तो इसलिए South Facing घर सब के लिए खराब नहीं होता।
नहीं होता। जी।
जिसकी कुंडली में शेफाली जी मंगल बहुत अच्छा है उसके लिए South Facing तो बहुत अच्छा बन गया, उसके लिए तो अच्छा हो गया।
जी, बिल्कुल।
तो इसलिए South Facing को अच्छा और कैसे करना है, और भाई आप जो सबसे आगे है वहां आप इसको भर लो, खाली मत छोड़ो। नॉर्थ को खाली छोड़ दो, इसको खाली छोड़ दो, South Facing कहाँ खराब रह गया,
यानी साउथ को भर दिया जाए, नॉर्थ को खाली कर दिया जाए।
कर दी जाए बस, तो South Facing घर अच्छा हो गया, खराब तो हुआ ही नहीं।
जी। जी।
वही South Facing घर में सबसे ज़्यादा अग्नि आती है। अरे भाई घर पे कभी सलाब नहीं होती,
जी, बिल्कुल।
क्यों? क्योंकि अग्नि रहेगी हमेशा।
जी।
आप कपड़े सुखाते तो मिनट्स में सूख जाएंगे सर्दियों में भी, तो South Facing कहाँ खराब हो गया?
<laughs> जी, बिल्कुल। जी। जी।
तो सलाब नहीं आएगी कभी भी, क्योंकि नॉर्थ में तो आपने खुला छोड़ रखा, हवा तो उधर से आ रही है।
जी।
ईस्ट आपने खुला छोड़ा, गाड़ियां ईस्ट में लगाते हो, तो आपने घर कहाँ बनाया?
जी।
साउथ वेस्ट में।
तो प्रोफेसर जो घर की जो एंट्रेंस है वो किस तरफ रखें हम?
वैसे शेफाली जी मैंने बता दिया एस थ्री में रखनी चाहिए, लेकिन
नहीं, जो जैसे अंदर जाते हैं तो एंट्रेंस जो होनी चाहिए।
अंदर की जो एंट्रेंस है वो ईस्ट की ओर से रखो, नॉर्थ की ओर से रखो।
जी।
साउथ से आप एंटर किए मेन गेट, और जो आपकी एंट्रेंस है वो ईस्ट की ओर से रख लो, वो और भी अच्छा हो जाएगा।
जी, बिल्कुल ठीक।
साथ में आपकी साउथ ईस्ट में किचन आ जाएगी, साथ में स्टोर आ जाएगा, साथ में आपका टॉयलेट बाथरूम आ जाएगा, और पीछे आप अपना बेडरूम बना सकते हो वेस्ट में।
तो प्रोफेस तो प्रोफेसर जो उनकी ग्रिल्स होती हैं, जैसे कि आपने बोला कि वाइट गेट कर दो आप मेन गेट को, जितनी भी घर की ग्रिल्स होती हैं वो कौन से कलर की करें, वाइट की ही करें?
वैसे शेफाली जी कहते हैं ना फॉरेन वाले तो मानते नहीं इन चीज़ों को।
जी।
अरे भाई वो कम से कम सत्तर अस्सी परसेंट वास्तु ठीक रखते हैं।
जी, सारा कलर वाइट होता है उनका।
उसकी ग्रिलें जितनी भी है वाइट होती हैं, तो वाइट को दोष लगता ही नहीं है।
जी। जी।
तो शेफाली जी देखिए, हमने भी अपने ऑफिस की जितनी भी सामने ग्रिलें हैं वो भी वाइट कर रखे हैं, वाइट कर रखी हैं।
जी, आपने भी टोटली वाइट वाइट जी।
तो जो अपने घर की है, हमारा हमारा खुद का जो हमने घर बनाया था अभी अभी, वो South Facing बनाया, तो उसकी वाइट ग्रिलें बना दी हमने।
जी, बिल्कुल।
तो देखिए ये देखना पड़ेगा कि लोगों को पता ही नहीं है, South Facing का वहम डालते ओहो हो ये तो बन ही नहीं पाता, तो लोग बेचारे सस्ते में प्लाट बेच देते हैं।
तो प्रोफेसर ये तो थी प्लॉट की, लेकिन जब हम फ्लैट्स लेते हैं या फिर हम अपना ऑफिस लेते हैं या कोई शॉप लेनी है, वो South Facing ले सकते हैं या नहीं?
शेफाली जी, जो ऑफिस होता है, शॉप होती है, वो South Facing हमेशा फलती है।
जी।
कहते हैं ना शेरमुखी हम शॉप ले लीजिए ये खराब हो गई, अरे भाई शेरमुखी घर खराब होता है, दुकान अच्छी होती है, क्योंकि जितना माथा चौड़ा होगा उतना ग्राहक ज़्यादा आएगा, दिखाई ज़्यादा देगी, वो बहुत अच्छी होती है।
जी। जी।
ये पता नहीं है, सिर्फ लोगों को ये है कि हाँ उसने ये बात बोली थी, ये गलत होगी,
प्रोफेसर अभी अभी आप सिंगापुर जाके आए हैं तो वास्तु के लिए बुलाया था आपको, तो जब वास्तु टीम आपके साथ गई, आप गए, तो आपने देखा कि उनकी डायरेक्शन बैठने की गलत थी, हालांकि उनकी जो शॉप थी वो उनका माथा भी चौड़ा था, तो ये बैठने का भी इतना महत्व है?
चौड़ा था। शेफाली जी, अगर आपका सब कुछ सही हो, सब कुछ सही, दुकान सही हो, अगर आप गलत डायरेक्शन में बैठ के अपना पैसा काटते हैं, वहाँ पे गद्दी उनकी ठीक नहीं थी, तो नॉर्थ ईस्ट में बैठे हुए थे, कहाँ कमाई करते?
जी। जी, नॉर्थ ईस्ट में बैठे हुए थे वो। जी, वहाँ तो बस अंतर्ध्यान, भगवान का नाम।
तभी उन्होंने मेरा एपिसोड देखा, यार ये बंदा कहीं ना कहीं हमारे लिए अच्छा करेगा।
जी। जी।
तो उनको जैसे ही मैंने एक दिन में कहते हमारा अच्छा हो गया, एक दिन में, एक दिन में ही कहते, एक दिन में हमारी बहुत अच्छा हुआ हमारे साथ।
जी बिल्कुल, जी बिल्कुल।
तो ये क्यों हुआ?
जी, जितनी जी।
क्योंकि उनकी जो बैठने का तरीका था वो गलत था, बाकी सब कुछ सही था।
जी।
तो वही हमने बैठाया और छोटा सा उपाय दिए, एक पॉट रखिए यहाँ पे वाइट कलर का, और वाइट कलर के फूल लगा दीजिए, छोटे छोटे उपाय दिए, बिना तोड़ फोड़ के वास्तु होता है।
जी, बिना तोड़-फोड़ का वास्तु। जी।
यहाँ पत्थर पड़ा था उनके पास ब्लू कलर का, वो उसको मैंने कहा वेस्ट में रख दीजिए।
जी।
देखिए सिंपल साधारण से उपाय होते हैं। हम क्या करते हैं, ये कर दीजिए, वहाँ तोड़ दीजिए, इसको बना दीजिए, ऐसा कुछ नहीं होता शेफाली जी।
जी।
South Facing घर सबके लिए ख़राब नहीं होता, और South Facing घर अगर अच्छे ढंग से बनाया जाए वो सबके लिए अच्छा होता है।
प्रोफेसर साहब, आज आपने South Facing डायरेक्शन के बारे में हमें डिटेल में जानकारी दी, बहुत अच्छी जानकारी थी। हालांकि ये जानकारी आपको किसी और एपिसोड में नहीं मिलेगी, हमारा इकलौता ही एपिसोड है the secret of your life. तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाइए, जब भी हम नया वीडियो डालें तो आपके तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ताकि आपके फ्रेंड्स रिलेटिव्स जो हैं इसका फ़ायदा उठा सकें। तो हम अगली जानकारी के साथ मिलेंगे। आप अपना और अपने पूरे परिवार का ध्यान रखिएगा। फिलहाल आज के लिए इतना ही। ओम नमः शिवाय।